तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। देखिए आज हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड की एक वैकेंसी आई है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की ओर से, ठीक है, यानी कि कृषि विभाग की ओर से। कुल आपके यहाँ पे चौवन पद हैं, ठीक है। पहली पद है आपका ब्लॉक लेवल पे और दूसरी पद है आपकी टेक्निकल असिस्टेंट की, ठीक है, यानी कि सहायक तकनीकी प्रबंधन की। तो चलिए जानते हैं डिटेल में कि सैलरी कितना मिलेगा, फॉर्म कैसे भरेंगे, ठीक है, लास्ट डेट कब है। देखिए बोला गया है कि कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन अभिकरण आत्मा रांची, आत्मा एक जगह का नाम है, ठीक है, आ, आत्मा रांची, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन कृषि उन्नति योजना के तहत यह फॉर्म आया हुआ है। एग्रीकल्चर एक्सटेंशन कृषि उन्नति योजना के अंतर्गत प्रखंड स्तर पर संविदा आधारित नियुक्ति हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। देखिए कॉन्ट्रैक्ट मतलब कि आपका जो है कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब होता है, ठीक है, और उसमें परमानेंट नहीं किया जाता है, यही इसमें अंतर है। तो यहाँ पे बोला गया है कि पद हैं, सबसे पहले देख लीजिए, तो जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे उसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। पहला है प्रखंड तकनीकी प्रबंधन यानी कि block technology, block technology manager, इसमें छः पोस्ट हैं, ठीक है। और पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन मांगा गया है कि पोस्ट ग्रेजुएट इन एग्रीकल्चर या फिर allied sector with computer skill आपके पास होना चाहिए। और यहाँ पे जो बोला गया है एलाइड सेक्टर, इसमें बहुत सारा वेटनरी है, होम साइंस है, अभी मैं दिखाऊंगा, ठीक है। तो पहले मैं उसको ही दिखा लेता हूँ। तो देखिए एग्रीकल्चर विद एलाइड सेक्टर में आपके ये सारे आ जाएंगे। कौन-कौन आ जाएंगे तो चलिए जान लीजिए। इसमें अगर आप बीएससी या फिर एमएससी किए हैं तो आप अप्लाई कर पाएंगे। पहला है आपका एग्रीकल्चर, ठीक है, एंड एलाइड सब्जेक्ट के अंतर्गत आपका आता है एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिर है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, फिर है डेयरी टेक्नोलॉजी, ठीक है, नेक्स्ट है फॉरेस्ट्री, अगला है veterinary and animal science, next है आपका फूड टेक्नोलॉजी, नेक्स्ट है आपका बायो, बायोटेक्नोलॉजी, नेक्स्ट है fishery and sericulture, home science, community science and food nutrition, ये सारे आ जाते हैं इसमें। अब देखिए इसमें से अगर आप में किसी में भी बीएससी या एमएससी किए हैं, इनमें से किसी भी कैटेगरी में, तो आप यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको बता देते हैं किसके लिए बीएससी चाहिए, किसके लिए एमएससी चाहिए। तो आपका जो बोला गया है कि ब्लॉक लेवल का वैकेंसी है, इसमें बोला गया है कि पोस्ट ग्रेजुएट आप होने चाहिए, ठीक है, इनमें से किसी एक में, और कंप्यूटर नॉलेज आपके पास होना चाहिए, साथ ही मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, एग्रीकल्चर के फील्ड में। और यहाँ पे बोला गया है कि अभी फ़िलहाल एक साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पे रखा जा रहा है, फिर आपका रिन्यूअल कर दिया जाएगा। सैलरी आपको तीस हज़ार रुपये दिया जाएगा, ठीक है। और अगर आपका होता है इन एनुअल इंक्रीजमेंट टेन परसेंट होगा, मतलब कि तीन हज़ार रुपये प्रत्येक साल बढ़ेगा, यानी कि तैंतीस हज़ार अगले साल हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे सहायक तकनीकी प्रबंधन यानी कि असिस्टेंट टेक्नोलॉजी मैनेजर, इसमें आपका ग्रेजुएट मांगा गया है, यानी कि बीएससी मांगा गया है, उनमें से किसी भी एक सब्जेक्ट में।
ठीक है, अगर पोस्ट ग्रेजुएट है तो बहुत अच्छा, और सैलरी रहेगा आपका पच्चीस हज़ार और प्रत्येक साल आपका टेन परसेंट बढ़ेगा, यानी कि अगले साल पच्चीस हज़ार प्लस अढ़ाई हज़ार हो जाएगा, यानी कि साढ़े सत्ताईस हज़ार, ठीक है। इस तरह से आपका बढ़ते जाएगा। अगर आप अच्छा काम करते हैं तो आपको रख लेंगे ये। फिर है प्रेफरेबल वन ईयर, मतलब को एक साल अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो पहले उनको लिया जाएगा। देखिए पोस्ट जो इस टाइप से बंटे गए हैं। तो देखिए आपका जो प्रखंड तकनीकी प्रबंधन है इसमें कैटेगराइज किया गया है कि आपका यहाँ पे जनरल से तीन गो है, ठीक है, एस सी से एक भी नहीं है, एस टी से एक है, बी सी वन से एक भी नहीं है, बी सी टू से सॉरी बी सी टू से एक भी नहीं है, बी सी वन से एगो है, ई डब्ल्यू एस में एगो है, कुल मिला के टोटल सिक्स होते हैं। और आपका जो असिस्टेंट वाला है सहायक तकनीकी प्रबंधन, इसमें जनरल से उन्नीस गो है, एस सी से तीन गो है, एस टी से नौ उन्नीस गो है, बी सी टू से एक भी नहीं है, बी सी वन से आपके दो हैं और ई डब्ल्यू एस से पाँच गो हैं, कुल मिला के फोर्टी एट हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके लिए बोला गया है कि आपका कॉन्ट्रैक्ट पे है, सभी मैं अब शर्तों को बता देता हूँ, इनकी शर्तें सुनिए, ठीक है। पहला शर्त है कि यह आपका कॉन्ट्रैक्ट पे है, अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे आगे बढ़ाया जाएगा। आपके चयन का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, किस प्रकार ये चुनेंगे, तो ये एग्जाम नहीं लेंगे, आप जो मार्क्स स्कोर किए हैं उसके आधार पे ये चुनेंगे। उसके लिए बोला है कि आपने जो कोर्स किया है बीएससी, ठीक है, प्रखंड तकनीकी के लिए बता रहा हूँ, बीएससी पचास अंक रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे उसके बाद बोला गया है जिसमें से तीस अंक रहेंगे आपके सब्जेक्ट के, दस अंक रहेंगे आपके एलाइड के और P G D A E M के दस अंक रहेंगे, ठीक है। हाईएस्ट मार्क्स मैं बता रहा हूँ। कंप्यूटर जानकारी के लिए बीस अंक रहेंगे, ठीक है, जिसमें एम एस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट आपका आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपका रहेगा ट्वेंटी मार्क्स का एक्सपीरियंस, ठीक है। एंड और जो स्पेशल है आपका दो साल से अधिक का अनुभव है उनको स्पेशल वेटेज दिया जाएगा टेन मार्क्स का, ठीक है। तो कुल मिला के एक सौ मार्क्स में जो अधिक मार्क्स आएगा जिनका, इस तरह से उनको लिया जाएगा। आगे देख लेते हैं तो फिर आपका तकनीकी सहायक प्रबंधन पद के लिए सेम टू सेम प्रोसेस है, इंटरमीडिएट टेन मार्क्स रहेगा, बीएससी आपका थर्टी टोटल साठ मार्क्स है इसमें, मतलब कि साठ मार्क्स लिया गया है आपका यहाँ से कोर्स से, ठीक है, एकेडमिक कोर्स से, जिसमें इंटर के दस मार्क्स जोड़ेंगे, इंटर में आप कितने मार्क्स प्राप्त किए हैं इंटर साइंस में, फिर बीएससी में कितने मार्क्स आए हैं इसका आपका पैंतीस मार्क्स रहेगा, एमएससी एग्रीकल्चर के पंद्रह मार्क्स रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि कंप्यूटर जानकारी के लिए तीस मार्क्स रहेगा, जिसमें एमएस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट आपको आना चाहिए, और जो एक्सपीरियंस रहेगा उसके लिए टेन मार्क्स और स्पेशल वेटेज यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। अब देखिए चौथा बोला गया है कि यह जो है आपका भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान यानी कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि नई दिल्ली पूसा में स्थित है, ठीक है, उसी के आधार पे यह निकाला गया है और इन सभी सब्जेक्ट के वालों को लिया जाएगा।
पांचवा इनका है कि प्रखंड तकनीकी जो प्रबंधन पद है, इनमें Indian Council of Agriculture Research से मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट से ही तो आईसीआर से अगर आपका मान्यता प्राप्त है, ठीक है, और आईसीआर ही भारत में जितने भी कृषि है, सबसे हाई लेवल का इंस्टीट्यूट है, एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट, ठीक है, इसमें आपके अगले साल फॉर्म भी आया था, जिसका अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। चलिए जो भी है उधर तो यहाँ से आपका मान्यता प्राप्त होना चाहिए। उक्त दोनों पदों के लिए 100 अंक रहेगा, फुल मार्क्स, कट ऑफ में जिनका हाई आएगा उनको मेरिट बनाया जाएगा। 50 अंक आपका अनरिजर्व यानी कि जनरल कैटेगरी से मिनिमम लाना ही है। एंड यहाँ पे बोला गया है कि जो रिजर्वेशन कैटेगरी है उनको 40 मार्क्स लाना ही पड़ेगा, ठीक है। ऐसे 40 मार्क्स में होगा नहीं, ये केवल बोल दिए हैं, हाईएस्ट 70 80 90 से उठाया जाएगा, देखिएगा। तो देखिए इन्होंने नेक्स्ट क्या बोला है, बोला है इन्होंने कि चयनित अभ्यर्थी को जो है फिलहाल तो एक साल के लिए रखा जाएगा एकरारनामा पे, और बाद में फिर आपको अगर आज आपका वर्क अच्छा रहा, वर्क एक्सपीरियंस इनको लगा कि अच्छा काम कर रहा है आदमी, ठीक है, तब आपको ये बढ़ा देंगे, बढ़ा सकते हैं, कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि नियोजन संविदा पर की जाएगी, भविष्य में अस्थायी का दावा नहीं कर पाइएगा, उसके लिए आपको बॉन्ड पेपर भी लिखवा लीजिएगा, ठीक है, मतलब वो लिखवा लेंगे आपसे खुद। फिर बोला गया है कि यहाँ पे आपको जो भी है आ, आपको बिना कारण बताए तो नहीं निकाला जाएगा, कारण दे देगा उसके बाद निकालेगा, अगर आप अच्छा काम नहीं करेंगे, ज़्यादा छुट्टी लीजिएगा तो। आपका जो सर्टिफिकेट रहेगा केवल और केवल झारखंड के ही लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, और आपका सर्टिफिकेट आवासीय का लग जाएगा, यहाँ पे सीओ लेवल का लगेगा, ठीक है, यानी कि अंचल अधिकारी के अंतर्गत का मिनिमम आपका एसडीओ लेवल का है तो और भी अच्छा है, चाहे एसडीएम लेवल का। तो देखिए यहाँ पे आवासीय जाति और आय और ईडब्ल्यूएस, ठीक है, सभी जो है मिनिमम आपका अनुमंडल अधिकारी का होना ही चाहिए, सॉरी अंचल अधिकारी का, ठीक है। और आपका कब तक का हो, 2019 का या 18 का, ये नहीं बोला गया है, तो आप तत्काल बनाए हैं अगर इस साल में तो डाल लीजिएगा, और नहीं बनाए हैं तो बना लीजिए, एक सप्ताह से 15 दिन के अंदर बन जाता है तत्काल से अगर आप अप्लाई करते हैं आवासीय जाति आय को तो। अगला है इच्छुक उम्मीदवार आवेदन पत्र के साथ शैक्षणिक योग्यता और अन्य प्रमाण पत्र, जैसे कि आपका जो भी मार्कशीट है, ठीक है, और आवासीय जाति आय प्रमाण पत्र, सभी कुछ डाल के फॉर्मेट के साथ देना है। अभी मैं बता रहा हूँ कैसे फॉर्म भरना है, ठीक है। आगे बोला गया है कि आवेदक को आवेदक के साथ आपको एक यहाँ पे एफिडेविट दिया गया है, उसको भी आपको डालना होगा। प्रत्येक पद के लिए अलग-अलग आवेदन स्वीकार किए जाएंगे, ठीक है। एक ही पद में, एक ही मतलब कि एक बार अगर अलग आप दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दो गो लिफाफा में फॉर्म भरना पड़ेगा। यह फॉर्म दोस्तों ऑफलाइन है, ठीक है, ऑनलाइन नहीं है। और इस फॉर्म को भरने के लिए आपको पाँच सौ रुपये फ़ी भी देना पड़ेगा, ठीक है। और ये डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा। डिमांड ड्राफ्ट बनाने के लिए आपको क्या पड़ेगा, क्या बोलते हैं, चेक की ज़रूरत होगी। और चेक आपका नहीं है तो आपके दोस्त का किसी का भी होगा ना, उससे करवा लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे पाँच सौ रुपये लगेगा। तो आवेदन शुल्क प्रत्येक अभ्यर्थी को प्रत्येक पद के लिए पाँच सौ रुपये देना होगा। यहाँ पे S T S C O B C कुछ छूट नहीं दिया है, ठीक है, तो देख लीजिएगा इसको।
तो ये इन्होंने गलत किया है, इनको देना चाहिए एस टी एस सी को थोड़ा सा छूट, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि इन दोनों पदों की नियुक्ति पदाधिकारी परियोजना जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा वह एक कमेटी गठित की जाएगी और वो जांच कमेटी गठित के आधार पे आपका जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाएगा, ठीक है। और आपका जो डिमांड ड्राफ्ट बनेगा वो डिमांड ड्राफ्ट में पूछा जाता है कि किसको आप दे रहे हैं उसका नाम लिखिए। तो ये रहेगा डिमांड ड्राफ्ट आपका प्रोजेक्ट डायरेक्टर आत्मा रांची, ठीक है, इसको लिखना है कि नाम से पेबल एट रांची होगा, ठीक है। प्रोजेक्ट डायरेक्टर आत्मा रांची, मैंने फिर से बोल दिया। आगे देख लेते हैं, तो यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट बनवा लीजिएगा किसी भी बैंक से, आपका अगर चेकबुक नहीं है तो किसी दोस्त का होगा उससे मांग लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि अंतिम मेगा सूची जो है आपका जब रिजल्ट आएगा, आ, मतलब फर्स्ट बार जब आपका मेरिट निकलेगा उसके एक महीना के अंदर आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वगैरह करा के, ठीक है। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई। और बोला गया है इस फॉर्म को भरने का लास्ट डेट, तो फॉर्म को भरने का सात अक्टूबर, सात अक्टूबर 2023 शाम के पाँच बजे तक इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। फॉर्म को स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपको फॉर्म भरना होगा, ठीक है। देखिए बोला गया है कि प्रकाशित विज्ञापन में प्रकाशित पदों की संख्या में परिवर्तन किया जा सकता है और यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट है आपका कि आपका विज्ञापन प्रकाशन इसी फॉर्म को 2022 में भी निकाला गया था, 30 नवंबर 2022 में। और जिन लोगों ने अप्लाई किया है उनको फिर से अप्लाई करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, उनको सेम इसी अगले बार जो अप्लाई किए हैं उनको हो सकता है कम लोग अप्लाई किए होंगे, इसलिए इस बार फिर से ले रहे हैं। और जो लोग अप्लाई किए हैं उनको अप्लाई करने की पुनः आवश्यकता नहीं है, उनको भी भेजा जाएगा, ठीक है, एडमिट कार्ड। अब देखिए यहाँ पे आपको इसी में सेम टू सेम सभी पेज में आपको दे दूंगा, टोटल छः पेज का PDF है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं दोस्तों आपको लंबा वीडियो नहीं खींचना चाहता, इसलिए एक ही वीडियो में सब बता देता हूँ, ठीक है। आवेदन पत्र का प्रपत्र, यह आपको प्रिंट आउट निकालना होगा, page number five, sorry four, ठीक है। ये, ये आपका पेज नंबर पाँच और पेज नंबर छः, ये दोनों आपका फॉर्मेट है एप्लीकेशन का, इसको भरना होगा पूरा, ठीक है। आपको हिंदी में ही भरना है और जहाँ पे अंग्रेजी का अक्षर पर यूज करने बोला गया है वहाँ पे अंग्रेजी का अक्षर यूज कीजिएगा, बाद बाकी सभी जगह हिंदी का, ठीक है। और ये आपका एफिडेविट है, इसमें जो है थोड़ा सा प्रोसेस क्या है, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना होगा, ठीक है। जो मैरिड फीमेल होंगी वो अपने वाई हस्बैंड का नाम दीजिएगा यहाँ पे और अपना यहाँ पे एड्रेस दे देना है। देखिए ये एफिडेविट इसलिए है, ये बोल रहा है कि आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, इसका यह दावा करता है, ठीक है। और इसको केवल भरना नहीं होगा, यहाँ पे देखिए बोला गया है कि आपको नोटरी पब्लिक या फिर आपको किसी मजिस्ट्रेट से साइन करवाना होगा, ठीक है।
Affidavit to be attested by authorise magistrate या नोटरी, ठीक है। इसके बारे में डिटेल जानकारी दोस्तों मुझे नहीं है, अब मैं बता देता हूँ क्या करना है आपको। देखिए इसको अगर आपको भरना है, यहाँ पे फिर साइन करना होगा, तो आप जाइए, ठीक है, मजिस्ट्रेट, और हो सकता है वो आपको एक अलग से एफिडेविट दें। प्रॉपर जानकारी नहीं है मुझे एफिडेविट के बारे में, ठीक है, कि आपको एक नया एफिडेविट लगेगा या केवल इसी में स्टाम्प मोहर मार देंगे, ये तो लगेगा ही लगेगा। हो सकता है आपको एक अलग से एफिडेविट भी दें और इसके ऊपर मोहर भी वगैरह मार दें। तो जो भी है यहाँ पे एप्लीकेंट आपका साइन रहेगा, और यहाँ पे बोला गया है कि affidavit to be attested by authorise magistrate और नोटरी, ठीक है। तो ये आपके तीन फॉर्मेट रहेगा, हो सकता है और एक आपका एफिडेविट जो देगा वो भी रहेगा, ठीक है। तो इसके बारे में आपको जो आप जाइएगा वहाँ पे कोर्ट तो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है, उनसे ही पूछ लीजिएगा थोड़ा डिटेल में। अब देखिए ये पेज, पेज नंबर आपका एक सौ इक्यावन, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एक सौ इक्यावन नहीं एक सौ बावन, और ये आपका एक सौ तिरपन, ये तीनों आपको प्रिंट आउट करवा लेना है और आपको आपके सभी डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, यहाँ पे एक फ़ोटो चिपका देना है और सभी डॉक्यूमेंट्स, और दो गो लिफाफा भर दीजिएगा, उसके अंदर एगो लिफाफा भर दीजिएगा, लिफाफा के अंदर लिफाफा और डॉक्यूमेंट्स के साथ, ठीक है, और एगो फ़ोटो एक्स्ट्रा डाल दीजिएगा। और यहाँ पे आपको इस एड्रेस पे सेंड करना है। देखिए भरा हुआ आवेदन पत्र परियोजना निदेशक आत्मा रांची, संयुक्त जिला कृषि कार्यालय, कृषि भवन कैंपस, कांके रोड, रांची, ये पिन कोड है, इस पे आपको सेंड करना होगा सात दस दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे से पहले, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने बता दी, और आपको अगर डिटेल में जानना है तो क्या पूरा तो डिटेल तो बता ही दिया, आपको खुद पढ़ना होगा नोटिफिकेशन, किसी से आप सलाह लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको इन्फॉर्म कर दिया, बता दिया। आपको अगर इससे भी ज़्यादा डिटेल में जाना है तो दोस्तों अगर आप फॉर्म भर रहे हैं प्लीज़ यार एक बार पढ़ लीजिए। मुझे पढ़ने में कितना लगा, बारह मिनट, हो सकता है आपको पंद्रह मिनट लगे, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, या आधा घंटा ही लगे, ठीक है। अगर आप अप्लाई करते हैं तो एक बार अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि बाद में मुझे ब्लेम मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आपको केवल इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ठीक है। जहाँ तक मेरी जानकारी होती है मैं आपको वहाँ तक राह दिखाता हूँ। हो सकता है आप मुझसे ज़्यादा बेटर अच्छे से समझ पाएँ, तो आप खुद से एक बार रीड कर लें। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी तो फ़िलहाल मैं दौड़ने के लिए आया हूँ। Thank you, bye.